Welcome to my channel C4CHiKU.
15 अगस्त पर एक अच्छा भाषण या फिर टिप स्पीच अगर लिखना चाहते हैं या फिर बोलना चाहते हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। सबसे पहली बात जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि आप अपनी स्पीच की शुरुआत देशभक्ति शायरी के साथ करें। उसके बाद आप वहाँ पर उपस्थित लोगों का अभिनंदन करें। इसके बाद आप अपना परिचय दें। यहाँ पर अक्सर लोग गलती कर देते हैं कि शुरुआत में ही आप अपना परिचय दे देते हैं, जबकि चाहिए कि आपको आपका परिचय अभिनंदन के बाद करें। उसके बाद आप अपने स्पीच की शुरुआत करें। हमेशा छोटे वाक्य बोलें, यानी कि छोटे सेंटेंस का प्रयोग करें, लंबे सेंटेंस बोलने से बचें। केवल अपने विषय पर ध्यान रखें, यानी कि आप इधर-उधर की बातें ना करें, अपने विषय से ही रिलेटेड बातों का ध्यान रखते हुए उसे लिखें या फिर बोलें। स्पीच बोलते वक्त दर्शकों की तरफ ही देखते रहें, इधर-उधर ना देखें। अंतिम बात जो कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो ये है कि आप अपने भाषण का समापन देशभक्ति शायरी, कविता या फिर देशभक्ति नारों के साथ कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आप निश्चित ही 15 अगस्त पर एक इफ़ेक्टिव स्पीच या फिर एक अच्छा भाषण लिख पाएंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।